आइए बच्चों अब इस पार्ट में क्वेश्चन नंबर 36 को देखते हैं हम लोग। The value of cos 1 degree, cos 2 degree, cos 3 degree up to cos 179 degrees. ये भी एक फनी क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको हिंट देता हूँ एक, एक और क्वेश्चन के फॉर्म में कि अगर कैलकुलेटर पर जितनी भी डिजिट्स होती हैं उनको प्रोडक्ट करा जाए तो आंसर क्या आएगा। जी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इतना कुछ सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उन डिजिट्स में एक डिजिट ज़ीरो होती है, तो zero into anything would be zero. Same way जब हम इस एक्सप्रेशन को देखते हैं तो यहाँ बीच में कहीं एक वैल्यू आ रही होगी कॉस 90 डिग्रीज, और कॉस 90 क्या है, zero. So zero into anything real would be zero. तो इस क्वेश्चन का आंसर देखिए कितनी आसानी से आ गया है। इस क्वेश्चन का आंसर है ज़ीरो, यानी ऑप्शन बी जो है वो एक परफेक्ट ऑप्शन है। आइए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये थर्टी सेवन्थ क्वेश्चन जो है वो ये कह रहा है कि if tan theta is 3 and theta lies in the third quadrant, तभी तो वो प्लस में आ रहा है आंसर, क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में tan और वन बाय टेन यानी कॉट ये दोनों प्लस होते हैं, तो आउटपुट प्लस है तो थर्ड क्वाड्रेंट है, या फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट होता। यहाँ इन्होंने दिया हुआ है that theta lies in the third quadrant, then find the value of sine theta. तो यहाँ सबसे पहले एलिमिनेशन देखें, साइन थीटा थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, ये हमेशा नेगेटिव वैल्यू होती है, तो ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता ना, सीधी सी बात, मतलब 50% ऑप्शन तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए, तो इन दोनों में से ही होगा, बी या सी में से। तो आइए इसको सीखते हैं और मैं आपको इसको दो मेथड से सिखाने वाला हूँ, बहुत ध्यान से समझिएगा कि क्योंकि tan थीटा जो है वो थर्ड क्वाड्रेंट में है और वो पॉजिटिव है, tan थीटा इज 3, इसको मैं थ्री बाई वन ले लेता हूँ, और यहाँ जो थीटा है वो थर्ड क्वाड्रेंट में है। थर्ड क्वाड्रेंट से बोले तो पाई से लेकर थ्री पाई बाय टू तक, यानी 180 डिग्री से लेकर 270 डिग्री तक, ये वो एरिया है। तो यहाँ मैं सीकेंट जो है वो लिख रहा हूँ, आपको मालूम है secant square theta is 1 plus tan square theta. अब यहाँ जब मैं सीकेंट थीटा निकालूंगा तो ये माइनस होगा। माइनस क्यों होगा भाई? क्योंकि secant theta would be negative because theta belongs to third quadrant. तो सेक तो नेगेटिव होता है, तो यहाँ से हम सीकेंट थीटा की वैल्यू निकाल लेंगे जल्दी से, और tan थीटा 3 है, उसका स्क्वायर जो हो जाएगा 9 हो जाएगा, ये 10 हो जाएगा, और यहाँ से कॉस थीटा आ जाएगा हमारे पास। कॉस थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस वन बाई रूट टेन। अब इस कॉस को यूज करते हुए हम लोग साइन निकालेंगे। ये देखिए अब साइन थीटा क्या होगा, sine square theta plus cos square theta one होता है, तो ये हो जाएगा माइनस, फिर से minus one minus cos square theta. ये देखिए ये ट्रिक समझिए। और अब यहाँ पर जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा sine theta is under root of one minus cos square theta, और यहाँ कॉस थीटा की वैल्यू क्या है, minus one by root ten, लेकिन ये स्क्वायर है तो ये इस तरह से आ जाएगा। ध्यान से देखो बच्चों, हो गया होगा, समझ आ गया होगा आपको अब। और ये हो गया ten minus one upon ten, और ये सब कुछ रूट में है तो ये रूट नाइन ओवर टेन आ गया, which is minus three upon root ten. तो आइडेंटिटीज को यूज करते हुए हम आंसर तक पहुंच गए। जैसा कि मैंने कहा है कि मैं यहाँ दो मेथड आपको बताने वाला हूँ, तो पहले मेथड से आंसर आ चुका है हमारे पास, तो ये ऑप्शन सी जो है वो एक करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है। आइए अब मैं सेकंड मेथड आपको बताता हूँ, और ये सेकंड मेथड जो है वो ट्राइंगल पर बेस्ड होने वाला है कि ट्राइंगल को यूज करते हुए उस क्वाड्रेंट में हम लोग कैसे आंसर जनरेट कर सकते हैं डायरेक्टली। अब देखिए सेकंड मेथड में क्या है कि हमने यहाँ एक ट्राइंगल फॉर्म करा है, ये tan थीटा की वैल्यू थ्री है यानी थ्री अपॉन वन, और क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है तो हमने एक फैक्टर ले लिया है कि चलिए एक्चुअल वैल्यू ये है। तो अब हम ध्यान से देखें, अब यहाँ ये देखो ये थर्ड क्वाड्रेंट है और tan थीटा क्या दिया हुआ है थ्री, यानी थ्री बाय वन, तो ये बेस है यानी ये वन लैम्डा है, ये थ्री लैम्डा है, तो हाइपोटेन्यूज की वैल्यू क्या निकल कर आएगी, मान लीजिए जैसे मैं ओ ए बी मान लूं तो ओ बी की वैल्यू क्या निकल कर आएगी, हाइपोटेन्यूज तो हमेशा पॉजिटिव होता है, तो ये आ जाएगा, अ, थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर यानी थ्री स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर, और जो लैम्डा स्क्वायर है उसको मैं लैम्डा बाहर ले लूंगा यानी रूट टेन लैम्डा। तो अब देखो ये भी आ गया, अब सीधा ही हम साइन थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। अब अगर मैं अलजेब्रिकली देखूं तो ये भी नेगेटिव है क्योंकि ये नेगेटिव साइड पर है, ये भी नेगेटिव है क्योंकि ये बिलो दी ओरिजिन है, लेकिन ये तो प्लस होगा हमेशा। तो साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, और परपेंडिकुलर क्या है माइनस थ्री लैम्डा, हाइपोटेन्यूज क्या है रूट टेन लैम्डा, यानी आंसर क्या आ जाएगा minus three by root ten. तो देखिए ये भी एक तरीका है और ये ट्वेल्थ के भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में काम आता है। यानी यहाँ देखिए जो ऑप्शन सी है, ऑब्वियसली आंसर तो सेम ही आएगा दोनों मेथड से, वही एक करेक्ट ऑप्शन है। तो दोनों मेथड को अच्छे से करना, समझना और मुझे जरूर बताते रहना कि हाँ आपको ये सारे लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं और आपको और किन-किन चीजों की जरूरत है। आइए अगले पार्ट की तरफ बढ़ते हैं।
अब इस क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन नंबर 38 को। ये क्वेश्चन कह रहा है कि हाँ भाई वैल्यू निकालो tan 75 और कॉट 75 की। तो आप कहोगे यार ये कौन सा मुश्किल क्वेश्चन है, हम 75 को लिख देंगे 45 प्लस 30 और हम ऐसी कॉट की वैल्यू भी निकाल देंगे, या जो tan की वैल्यू आएगी उसका रेसिप्रोकल कर देंगे, कॉट की वैल्यू आ जाएगी, उसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। ऑब्वियसली आप ऐसा कर सकते हो। आप समझिए, मैं फिर से बता दूं, एक मेथड ये हो सकता है कि आप tan ए प्लस बी को यूज करते हुए इसको ए मान लो 45 डिग्री, इसको बी मान लो, तो जो tan 75 की वैल्यू आएगी उसी का रेसिप्रोकल यहां लेकर आप कॉट 75 पुट कर दोगे, एलसीएम ले लोगे और उसको रेशनलाइज कर दोगे, सिंप्लीफाई कर लोगे। अब दूसरा मेथड क्या हो सकता है, देखिए थोड़ा थोड़ा सा टेक्निकल है लेकिन आपको बेनिफिट जरूर देगा। आइए इसको एक बार समझ लेते हैं इस मेथड को। अब यहां हम क्या कर रहे हैं, इससे थोड़ी प्रैक्टिस भी आपकी बढ़ जाएगी। ये देखिए, इसको मैंने इस तरह से लिख दिया, पहले ही चेंज कर दिया और एलसीएम ले लिया। तो अब आप ये देखो, ये आ गया आपके पास। अब आप समझ रहे हैं हम कहाँ बढ़ रहे हैं, किस तरह से बढ़ रहे हैं। और हमने क्या करा, 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, माइनस भी कॉमन ले लिया। अब देखो माइनस कॉमन लेने से ये हो गया 1 माइनस। अब आप समझ गए होंगे कि मैं आपको कहाँ ले जा रहा हूं। ये देखिए, तो ये बन गया, ध्यान से देखो, डिनोमिनेटर से देखो, 2 tan theta upon 1 minus tan square theta. तो ये tan 2 थीटा का फॉर्मूला बन गया, लेकिन ये तो रेसिप्रोकल है। ध्यान से देखो, ये चीज और ये चीज को कनेक्ट करके देखो तो ये रेसिप्रोकल यानी 1 बाय tan 2 थीटा आ गया। तो हम इस चीज को अब अगर हटाते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं minus two upon tan two theta, two into seventy five degrees. तो ट्रस्ट मी, ये थोड़ा सा लॉजिकल है लेकिन आपको ये जल्दी आंसर तक ले जाएगा। अब देखो यहां पर आ गया minus two upon tan one fifty. अब tan वन फिफ्टी की वैल्यू पुट कर दो, आप जानते हो वन एट्टी माइनस थर्टी, और ये माइनस में होगा, क्यों? आ, क्योंकि भाई ये तो सेकंड क्वाड्रेंट है और सेकंड क्वाड्रेंट में tan नेगेटिव होता है, तो माइनस और वन एटी से रेशियो बदलती नहीं है। तो ये आ गया हमारे पास minus two upon tan thirty, और tan थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है minus two upon one over root three. तो जो आंसर है, सॉरी यहाँ माइनस लगाना मैं भूल गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये देखिए ये जंप करके ऊपर चला जाएगा यानी टू रूट थ्री। कितनी आसानी से ये आंसर आ गया और आप समझ गए कि ऑप्शन ए जो है वो एक परफेक्ट ऑप्शन है। यहाँ देखिए, अच्छा क्वेश्चन, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
बच्चों ये थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर आपको शायद पहले से मालूम होगा क्योंकि आप यहाँ इस चैनल पर सारे वीडियोस को, सारे प्लेलिस्ट को अच्छे से देखते हैं। हमने ऑलरेडी इसको बहुत डिटेल से यहाँ पर अलग से एक वीडियो बनाकर, एक छोटा सा वीडियो बनाकर हमने यहाँ पहले से ही इसको एक्सप्लेन करा हुआ है कि वाई वन रेडियन की sine one radian is greater than one degree. तो आइए एक बार मैं जल्दी से आपको फिर भी बता दूं, but the best part would be कि आप इस वीडियो को अच्छे से समझो और हमेशा जो हम बोलते हैं कि नोट्स बनाते हुए आगे बढ़िएगा। देखिए वन रेडियन अप्रॉक्सीमेटली 57 डिग्रीज 16 या फिर 17 मिनट्स के आसपास की वैल्यू है। तो साइन 57 डिग्रीज और 17 मिनट्स, अ, किसके लगभग पास होगा? ये साइन 60 को अप्रोच कर रहा होगा और साइन 60 की वैल्यू कितनी है? लगभग रूट थ्री बाई टू, और ये किससे बड़ा है? 45 से। तो डेफिनेटली साइन 57 डिग्रीज एंड 17 मिनट्स वन बाई रूट टू से तो बड़ा होगा, और मैं यहाँ वन रेडियन लिख देता हूं, और रूट थ्री बाई टू से छोटा होगा। लेकिन वन डिग्री जो है वो ऑब्वियसली साइन 30 डिग्री से, यानी जीरो से तो बड़ी होगी, यानी साइन जीरो से तो बड़ी होगी, लेकिन साइन 30 से छोटी होगी, यानी ये वैल्यू वन बाई टू से छोटी है, जबकि ये वैल्यू तो वन बाई रूट टू से भी बड़ी है। तो क्लियरली साइन वन रेडियन इज ग्रेटर देन, यहां देखिए, ये देखिए, जब कोई भी सिंबल नहीं लिखा होता तो भी ये रेडियन होता है, याद रखिए। ये सबसे अच्छी बात है कि यहां मैं इसको यूं भी लिख सकता हूं, यूं भी लिख सकता हूं। तो क्लियरली जो ऑप्शन बी है वही एक परफेक्ट ऑप्शन है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको डाल दें, उस डाउट को डाल दें, और हम उसको क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। तो इस फोर्टियथ क्वेश्चन को अगर हम देखें तो यहाँ टैन अल्फा की वैल्यू अल्फा न्यूमेरिक दी हुई है। अल्फा न्यूमेरिक का मतलब नंबर ना देकर अल्फाबेट्स जो हैं वो नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। देखिए एम अपॉन एम प्लस वन एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो टैन अल्फा एक अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू है, टैन बीटा भी एक अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू है, और हमें अल्फा प्लस बीटा जो है इसकी वैल्यू बतानी है इन चार ऑप्शंस में से। तो आप कहोगे सर ये कुछ कुछ याद आ रहा है कि आपने ये ऑलरेडी हमें कराया हुआ है, तो आप बिल्कुल ठीक समझ रहे हो। हमने पार्ट वन के अंदर, पार्ट वन के अंदर हमने जब क्वेश्चन नंबर 32 को सॉल्व करा था तो बिल्कुल इसी तरह का क्वेश्चन था, बस हाँ वहां पर ये न्यूमेरिक वैल्यूज हैं और यहां पर अल्फा न्यूमेरिक वैल्यूज दे दी गई हैं। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो हम क्या कर लेंगे, हम लोग, अ, टैन अल्फा प्लस बीटा को ओपन कर देंगे using tan A plus B. तो ये हो जाएगा tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta, और आप इसे कैलकुलेट करना शुरू कर देंगे। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके खुद कैलकुलेट कर लें, और अगर आंसर समझ में आता है तो आप अगले क्वेश्चन पर सीधा जंप कर सकते हैं।
We can skip to the best part. ऐसा हालांकि ये भी एक बेस्ट क्वेश्चन है, इसको भी आप कर सकते हैं। आइए जल्दी से वैल्यूज को, अ, पुट करते हैं और, अ, ये देखो इस तरह से आ जाएगा। और अब हम यहाँ एलसीएम लेने वाले हैं और मैं यहाँ एक पेज ऐड कर रहा हूँ। और जब हम एलसीएम लेंगे तो आप ध्यान से देखिए कि ये दोनों, ये जो चीज़ है, ये और ये, ये टर्म्स जो है न्यूमरेटर में जो एलसीएम होगा और डिनोमिनेटर में जो एलसीएम होगा वो आपस में कट जाएगा। मैं ऐसा लिख देता हूँ, अ, two M plus one into M और यहाँ हो जाएगा M plus one divided by M plus one into two M plus one, और यहाँ ये ऐसे डिवाइड कर दिया और यह हो गया M plus one two M plus one minus M upon M plus one into two M plus one. तो ये और ये पार्ट कट गया है और अब हमारे पास आ रहा है two M square plus M plus M plus one, क्योंकि हम यहाँ मैं लाइव सॉल्व कर रहा हूँ और यहाँ नीचे जो है वो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा two M square plus M plus two M plus one minus M, ये देखिए माइनस एम यहाँ से आ जाएगा। तो अब आप जब इसे सॉल्व कर रहे हो two M square plus two M plus one ऊपर आ गया है और ये और ये कैंसिल होने पर ऐसा हमें लग रहा था कि कुछ इस तरह का आंसर तो आएगा ही आएगा, ये कट गया है, आंसर वन आ गया, यानी आंसर tan 45 डिग्रीज या पाई बाय फोर आ गया। मैं फिर से बता दूं, बहुत सारे आंसर्स आ सकते थे, बहुत सारे एंगल्स आ सकते थे, क्योंकि एक जनरल सोल्यूशन है, बट हमसे क्योंकि जो ऑप्शन में दिया गया है वो एक तरह से प्रिंसिपल वैल्यू जैसा कुछ दिया गया है, यानी एक एक आंसर ही दिया गया है, तो हम दोनों साइड, अ, जब टैन को न्यूट्रलाइज करेंगे, याद रखिए कैंसिल नहीं होता, ये न्यूट्रलाइज होता है, ध्यान रखिए। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू पाई बाय फोर आ रही है बच्चों। तो हम देखते हैं कि ऑप्शन क्या है जी, ऑप्शन क्लियरली समझ में आ गया, ये है ऑप्शन डी, हो गया ये क्वेश्चन। तो ये था पार्ट टू। बच्चों हमने जानबूझ के हर वीडियो को लगभग दस से पंद्रह मिनट का रखा है ताकि आप क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट को अच्छे से ग्रैब कर सको, नोट्स जो है प्रॉपरली बना सको। और आइए अब हम पार्ट थ्री पर एंटर करेंगे, यहाँ पर फिर से कुछ पांच सात क्वेश्चंस को लेते हुए। याद रखिए हर क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को भी हमें समझना है, क्योंकि exemplar के अंदर कुछ कॉन्सेप्ट CBSE NCERT में जो नहीं दिया हुआ उससे ज्यादा है, तो उन चीजों को हम प्रॉपरली एक्सप्लेन करेंगे। बच्चों अभी तक अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप्स नहीं ज्वाइन करे तो हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम के लिंक्स हैं, जहां पर आपको फ्री मटेरियल और वीडियोस हम प्रोवाइड करते रहते हैं। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को झट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और ज्यादा से ज्यादा इन वीडियोस को अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ शेयर करिए। थैंक यू वेरी मच। पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।